Break के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका इस विशेष कार्यक्रम property with prosperity. Doctor Puneet Chawla लगातार हमारे साथ बने हुए हैं और दर्शक जो ये कार्यक्रम देख रहे हैं, सवाल आपके मन में कोई भी हो आप तुरंत कॉल करके उस सवाल का जवाब डॉक्टर पुनीत चावला से ले सकते हैं।
जी हाँ।
आज हम बात रुकावट की कर रहे हैं। डॉक्टर पुनीत चावला, एक सवाल मेरे मन में है, क्या अगर घर का एनवायरनमेंट ठीक नहीं हो, अगर नेगेटिव एनवायरनमेंट घर का हो, घर में अगर परिवार में अगर खुशी नहीं हो आपस में, या फिर कहते हैं कि मतभेद हो आपस में, क्या इसकी वजह से भी रुकावट जीवन में आती है?
जी जी जी।
उसके लिए वास्तु के अनुसार क्या होना चाहिए?
100%। देखिए, जब हम बात करते हैं एक ऐसा एनवायरनमेंट जहाँ पर बेचैनी ज़्यादा हो, रेस्टलेसनेस ज़्यादा हो, वहाँ पर आप कोई डिसीजन ही नहीं ले पाएंगे। सपोज़ कीजिए कि आपकी किचन अगर गलत बनी हुई है या आपका बेडरूम अगर गलत बना हुआ है, उसकी वजह से घर में लड़ाई झगड़ा हो रहा है। लड़ाई झगड़ा होने से इतना मेंटल प्रेशर पड़ता है, इतना मेंटल प्रेशर पड़ता है कि आपका दिमाग चलना बंद हो जाता है, आप डिसीजंस नहीं लेने के काबिल रहते।
जी
आप किसी मीटिंग में जा रहे हैं, घर में कोई लड़ाई झगड़ा हो गया तो क्या करेंगे, कोई ना कोई काम अटक जाएगा, आपका काम होता ही नहीं है। तो घर में लड़ाई झगड़ा ना हो, इसके लिए आपको अपने साउथ ईस्ट पर कंट्रोल करना है। साउथ ईस्ट में पानी की मशीन नहीं होनी चाहिए, यानी कि कोई भी पानी की एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए। कभी-कभी लोग क्या करते हैं कि एक्वेरियम घर पे रख लेते हैं और उसे साउथ ईस्ट में रख दिया जाता है, तो कोई ना कोई बात पे लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाएगा, किसी ना किसी बात पे लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाएगा। उसके बाद आपका वाटर कूलर साउथ ईस्ट में नहीं होना चाहिए, कपड़े धोने की वॉशिंग मशीन साउथ ईस्ट में नहीं होनी चाहिए, आपका एयर कंडीशनर साउथ ईस्ट में नहीं होना चाहिए। कई वास्तु विशेषज्ञ कहते हैं कि साउथ ईस्ट में एसी, फ्रिज ऐसी चीज़ें होना अच्छा होता है। मैं ये आपको समझाना चाहता हूँ कि बहुत गलत होता है। साउथ ईस्ट में अगर हम ऐसी कोई वाटर जनरेशन की चीज़ रखते हैं, एयर कंडीशनर से तो पानी ड्रिप करता रहता है और वह आपको कूलिंग देता है, तो यह एक कोल्ड एलिमेंट हुआ, वाटर एलिमेंट हुआ, तो आपको इसे भी साउथ ईस्ट में नहीं रखना है। जी हाँ,
बिल्कुल। और इस बीच डॉक्टर पुनीत चावला एक कॉलर हमारे साथ कनेक्ट हो गए हैं।
जी ज़रूर लेता हूँ।
अशोक गोयल जी कोलकाता से हमारे साथ जुड़ गए हैं। अशोक जी, क्या सवाल है आपका?
बताएं अशोक जी सवाल। लगता है डिस्कनेक्शन हो गया।
जी जी अशोक जी, आज आप सुन पा रहे हैं हमें?
महीना में 10 दिन ठीक चलता है, फिर दिन बहुत ही स्लो हो जाता है।
आप कहना चाह रहे हैं कि आपका बिजनेस 15-20 दिन ठीक चलता है, फिर स्लो हो जाता है।
हाँ जी, सुन रहा हूँ मैं सामने आप।
देखिए, नॉर्थ वेस्ट की अगर एंट्री आपने रखी है अपने घर में या ऑफिस में या दुकान में, तब ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं। नॉर्थ वेस्ट की एंट्री से अनस्टेबल बिजनेस हो जाता है, कभी तो ठीक होता है, कभी बिल्कुल बिजनेस ठप हो जाता है। जी
बिल्कुल। और एक कॉलर हमारे साथ कनेक्ट हो गए हैं, दिलीप दवे मुंबई से हमारे साथ जुड़ गए हैं। दिलीप जी, अपना सवाल कीजिए, क्या है आपका सवाल?
हाँ जी नमस्कार, मैं दिलीप बात कर रहा हूँ।
जी
जी
मुझे एक्चुअली ये बताना है कि ये ईशान कोण में जैसे मंदिर रहता है, पूजा घर, और उसके बाजू में अग्निकोण है, बराबर?
जी ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
हाँ, तो मतलब अग्निकोण में मैं अगर कोई कमर्शियल एक दुकान रखता हूँ और उसके आगे किचन रखता हूँ तो कैसा रहेगा?
देखिए, अग्निकोण में अगर आप दुकान रखते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन दुकान का गेट कहाँ रखते हैं, आपको नॉर्थ ईस्ट की तरफ रखना चाहिए। जी,
जैसे दुकान से बाहर निकलता हूँ तो सामने आएगा साउथ
तो आपको ईस्ट की तरफ पे उसका गेट रखना चाहिए, एक चांदी का स्वस्तिक लगाना चाहिए।
तरफ क्या रखना चाहिए सर?
चांदी का स्वस्तिक लगाना चाहिए। 9 कार्नेलियन स्टोन्स अगर आप डोर के अंदर लगाएंगे तब भी आपको बहुत रिलीफ आएगा, यहां से आता हुआ कस्टमर आपके फेवर में रहेगा।
नहीं मतलब वो अग्निकोण में मैं दुकान रख सकता हूँ ना,
रख सकते हैं। जी
बिल्कुल
और उसके उसके आगे मैं किचन रख दूंगा, चलेगा ना?
जी जी
धन्यवाद।
ठीक है, बिल्कुल। एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं Dr. Puneet Chawla, और ये कॉलर हमारे साथ गाजियाबाद से भूपेंद्र गुप्ता जुड़ गए हैं।
जी
भूपेंद्र जी, आपका सवाल क्या है? भूपेंद्र जी, पहले तो आप अपनी टीवी का वॉल्यूम कम कीजिए, आप फोन से ही सुनिए कि आपको क्या बताया जा रहा है।
जी भूपेंद्र जी, सवाल रखें।
हेलो
हाँ जी, सुन रहे हैं आपको,
हेलो
हमारी आवाज आ रही है आपको?
हेलो
हम सुन पा रहे हैं आपको, आप अपना सवाल पूछें।
हेलो.
जी, लगता है इनकी आवाज़ हमारी इन तक नहीं पहुंच पा रही है, हमें नहीं सुन पा रहे हैं।
जी हाँ, जी हाँ, श्योर।
एक और कॉलर हमारे साथ कनेक्ट हो गए हैं, दिल्ली से अल्ताफ हमारे साथ जुड़ गए हैं। अल्ताफ जी, अपना सवाल आप कीजिए, क्या है आपका सवाल?
हेलो।
जी अल्ताफ जी, क्या सवाल है आपका?
हाँ जी सर।
जी बताएं।
हाँ जी सर, मैं जानना चाह रहा हूँ, मेरे फ्रेंड बनानी है मेरे को।
<laughs> देखिए, बहुत अच्छी बात है, हम आपको वास्तु के बारे में बता रहे हैं कि दीवारें, घर कैसा होना चाहिए।
क्या फ्रेंड?
जी
हाँ जी सर।
चलिए ठीक है। सभी कॉलर्स एक एक कर जो हमारे साथ कनेक्ट हो रहे हैं या फिर हमारे साथ जो लाइन पर कनेक्टेड है, उनसे यही कहेंगे कि आप अपने टीवी का वॉल्यूम थोड़ा सा पहले कम कीजिएगा, उसके बाद ही आप अपना सवाल रखिएगा, तभी जाकर आप हमें ठीक से सुन पाएंगे और Dr. Puneet Chawla जो भी आपको यहाँ से उपाय बताएंगे आप उन्हें भी समझ पाएंगे।
जी हाँ,
तो Dr. Puneet Chawla, आज का पांचवा उपाय आपसे जानेंगे।
जरूर लेते हैं। दोस्तों, किचन हमेशा मैं बताता हूं कि किचन बहुत ही अच्छी जगह है आपके पूरे घर में, क्योंकि इस किचन से ही पूरे घर को पुष्टि मिलती है, ताकत मिलती है, अच्छा अच्छा खाना बनता है जिसके लिए हम काम करते हैं। तो ओवरऑल अगर आपकी किचन नॉर्थ डायरेक्शन में आती है तो आप समझ लीजिए कि आपका बिजनेस ठप होने जा रहा है, क्योंकि अगर किचन नॉर्थ में है तो पेमेंट्स नहीं मिलेगी, फाइनेंशियल रुकावटें आएंगी, लोन लेना चाह रहे हैं वह नहीं मिलेगा, बहुत सारे इश्यूज होते हैं जिसमें फिनेंसेस आपके खराब हो जाएंगे, टोटल फिनेंसेस खराब हो जाते हैं। किचन में गैस स्टोव के साथ में स्पेक्ट्रा लाइट का पत्थर आपको रखना है और किचन के बाहर तांबे का स्वस्तिक आपने लगाना है। जी
बिल्कुल। एक और सवाल Dr. Puneet Chawla, अक्सर हम अपने घर की डेकोरेशन के अकॉर्डिंग हम ये सोचते हैं कि ये पिक्चर इस वॉल पर अच्छी रहेगी, फिर वो चाहे ग्रीनरी हो या फिर एनिमल पिक्चर हो या फिर भगवान की हो।
जी जी जी।
हमें क्या एनिमल्स की पिक्चर्स हमें किस लगानी चाहिए वॉल पर?
देखिए, आपके लिए मैं पूरी इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि कौन सी पिक्चर्स लगानी है, कौन सी नहीं लगानी है।
हम्म
सबसे पहले दोस्तों, आपने भगवान की फ़ोटो को कहीं पर भी ऐसे ही यूज़ नहीं करना है कि डेकोरेशन के लिए भगवान को लगा देते हैं। और भगवान की एक अलग से जगह होनी चाहिए, उनके मंदिर में उनकी जगह होनी चाहिए, क्योंकि हम जहाँ पर बैठते हैं, खाना खाते हैं, सोते हैं, आराम करते हैं, वहाँ पे भगवान की तस्वीरें नहीं होनी चाहिए। जानवरों की तस्वीरें बहुत अच्छी मानी जाती हैं। कई लोग कहते हैं कि शेर की तस्वीर नहीं लगानी चाहिए। मैं कहता हूँ कि शेर तो बहुत ही पावरफुल जानवर होता है, उसकी तस्वीर आप लगा सकते हैं।
हम्म जी।
कभी-कभी हम कहते हैं कि डॉग्स की तस्वीर नहीं लगानी चाहिए, बिल्कुल लगा सकते हैं। तो सभी जानवरों की तस्वीरें बहुत ही अच्छी मानी जाती हैं, आप बिल्कुल लगाइए।
क्या घर पर खाना खाते वक्त भी हमें कुछ दिशा का ध्यान रखना चाहिए कि हमें किस
देखिए, जब हम बात करते हैं कि डाइनिंग टेबल पर बैठ के खाना खाना है, तो कुछ लोग एक दिशा को फेस करेंगे, कुछ लोग एक दिशा को फेस करेंगे, लेकिन जो घर का मुखिया है उसे नॉर्थ फेस करके खाना चाहिए, बहुत ही अच्छा रहेगा।
हम्म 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 जी।
जो एकदम प्रोफेशनल हैं, जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, उनको ईस्ट फेस करके खाना चाहिए। जी।
बिल्कुल, तो इन छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखना जीवन में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इनसे ही बहुत इम्पैक्ट अपने जीवन में पड़ता है, फिर वो चाहे नेगेटिव हो, फिर वो चाहे पॉजिटिव हो।
जी हाँ, बिल्कुल।
वक्त एक और छोटे से ब्रेक का हो गया है, छोटे से ब्रेक के लिए रुकेंगे, तुरंत लौटेंगे, आप देखते रहिए विशेष कार्यक्रम।
जी।
तत्व और दिशाओं को समझना, north pole, magnetic energy, solar energy, gravitational energy और जियोपैथिक स्ट्रेस को वास्तु में अप्लाई करते हैं डॉक्टर चावला। कई सौ ग्रंथों के ज्ञाता Dr. Puneet Chawla ने 15 से भी ज्यादा बुक्स लिखी हैं। डॉक्टर चावला का यह दृढ़ विश्वास है कि आपका भाग्य आपके अलावा कोई नहीं बदल सकता, लेकिन हमारे दुख और सुख का 40% हिस्सा वास्तु की वजह से होता है। वास्तु ठीक करें तो लाइफ बहुत आसान हो जाती है। अगर हम वास्तु को ठीक कर लें तो हमारा जीवन अत्यंत सरल हो जाता है।